नमस्ते दोस्तों मेरा नाम है शांतनूर आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ACTH हॉर्मोन के बारे में जिसे हम कॉर्टिकोट्रोपिन भी बोलते हैं हम एंडोक्राइनलोजी के अंतरकत एंटीरी पिट्यूट्री से निकलने वाले हॉर्मोन पे चर्चा कर रहे हैं और इससे पहले तीन-चार वीडियो में हम एंटीरी पिट्यूट्री से निकलने वाले चार अलग-अलग हॉर्मोन की चर्चा कर रहे हैं आज के यह जो वीडियो है डेडिकेटेट है पांचवे हॉर्मोन ACTH के बार में तो चलिए बिना किसी ट्रेम वेस्ट की हम शुरू करते हैं ACTH जिसे हम कॉर्टिकोट्रोपिन भी कहते हैं तो इसके बारे में चर्चा करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि एड्रिनल जो ग्लेंड है जैसा कि हम सब जानते हैं एड्रिनल ग्लेंथी का जब हम क्रोस सेक्शन काटते हैं तो एड्रिनल ग्लेंथी के अंदर एड्रिनल ग्लेंड के अंदर बीच का जो पार्ट है उसे हम बोलते हैं मेडूला और जो चारो तरफ का पार्ट है इसे हम बोलते हैं cortex और जैसे कि यह हर्मोन का नाम है इसका जो अगर हम पूरा नाम पढ़ेंगे तो इसे हम पढ़ेंगे adrenal, लिखते था हूँ मैं corticotropic hormone, ACTH और corticotropin इसका नाम है यानि यह mainly cortex को control करता है तो यानि adrenal का जो cortex है अब देखिए जो basic difference है cortex से जो हर्मोन निकलते हैं यह होते हैं सारे के सारे steroid यानि cortex adrenal का वो पार्ट है जो steroidogenic होता है steroidogenic hormone secret करता है तो इससे basically तीन तरह के hormone secret होते हैं जैसा कि आपने पढ़ा होगा ग्लुको कॉर्टिकोईट्स मिन्रोलो कॉर्टिकोईट्स और 30 सेक्स कॉर्टिकोईट्स इस सारी बाते डीटेल में हम पढ़ेंगे जब एडेनल इजन्थी के बारे में ज्यादा डीटेल में चर्चा करेंगे अभी तो हमारा जो टार्गेट है वो एडेनल ग्लेंड नहीं है हम बात कर रहे हैं एंटीरीर पिट्यूट्री से secret होने वाले हॉर्मोन एंटीरी पिट्यूट्री से यह जो आगे आगे वाला पार्ट है वो है एंटीरी पिट्यूट्री से और एंटीरी पिट्यूट्री से जो सिक्रेट होने वाला हॉर्मोन है वो है ACTH, एड्रेनो कॉर्टेकोट्रोपिक हॉर्मोन, चलिए तो एड्रेनो कॉर्टेकोट्रोपिक ह होर्मोन के बारे में बात करते हैं.. सबसे पहली बात अडेनो कुटिखो ठेक ह्वार्मोन के शिर्या होता है.. दूसया जैसा कि है हम पहले पढ़ पेड़ पढ़ चुए हैं .. जिसमें acidophil, basophil जो cells होती हैं, ये basophil cell से secret होता है और ये staining के basis पे chromophob cells होती है देखे, ये उन basophil से अलग है, देखे, basophil जो gland है इन्होंने glycoprotein nature के 2-3 hormone अभी तक हमने पढ़ा है growth hormone हमने पढ़ा है और gonadotropins पढ़ा है ये दोनों ये basophil ने secret कि है, लेकिन यहाँ पर ये जो basophil है, ये इस तरह के hormone secret नहीं करती है यहाँ पर ये chromophob cells है, यानि ये staining के प्रती resistance है, staining show नहीं करेंगे ठीक है? चलिए, अच्छा, तीसरी जो बात है, ये जो ACTH hormone है ACTH hormone की जो length है, वो 39 amino acid होती है और आपकी जानकरी के लिए बतादो, ये shortest है, in anterior pituitary anterior pituitary के जितने भी hormone है, उसमें सबसे छोटा जो peptide hormone है जो 39 amino acid से मिलके बना, वो ACTH है एक और बात जो इसकी important है, जो एक और hormone होता है, melanocyte stimulating hormone ये इससे बहुत ज्यादा similarity दिखाता है, इसकी जो first 13 amino acid है, ये एक बात important है, ध्यान रखे, first 13 amino acid जो है similar है to alpha MSH, जो mid pituitary से, mid lobe से, जो melanocyte stimulating hormone है, जो कि हमारे skin की melanocyte को induce करता है, color change के लिए, उस hormone से, इसकी जो पहले 13 amino acid है, वो उससे similar होते हैं अब इसका आगे कारण हम discuss भी करेंगे, जब हम थोड़ा सा और पढ़ेंगे इसका जो molecular weight है, इसका जो molecular weight है, वो 4500 kilodalton के लगबग होता है ठीक है? चलिए अब जैसा कि इसका नाम, जैसे हमने काम इसका पढ़ा पहले, यह क्या काम करता है? यह adrenal के cortex को stimulate करता है for water to secret इसलिए different hormone secret करने के लिए, यानि adrenal के cortex पार्ट से जो hormone secret होने, तीन तरह के हमने बताए mineralocorticoid, glucocorticoid, sex corticoids, इसमें से sex corticoids को छोड़के, यह mineralocorticoids और glucocorticoids दोनों के secretion पर अपना बहुत बड़ा कंट्रोल रगता अच्छा, यह बात पता कैसे चली, यह बात भी समझने, तो देखे, यह कैसे पता चली, जब हमने यह देखा, कि जब हमने hypofysis, hypofysis क्या होता है, pituitory, hypofysis को जब remove किया, कुछ patient में, कुछ organism में, तो क्या देखा, कि adrenal, जो cortex part है, उससे secretion बंद हो गया, और वो एकदम से degenerate हो गया, यानि इसके अंदर हो गया, यानि इसके अंदर होगी atrophy, यह फिर मैं को adrenal cortex दीरे-दीरे खतम हो, क्या remove किया, pituitory, इसका मतलब क्या हुआ, कि pituitory से adrenal cortex का कोई ने कोई relationship है, इससे interestingly, और भी एक क्या चीज हुई, अगर हमने replacement therapy दी, replacement therapy क्या दी, हमने pituitory extracts, जो extract है, उनसे अगर replace किया, replacement theory दी, replacement therapy, तो जिनके अंदर हाइपोफाइसिस नहीं है, उनके अंदर भी cortex जो वाला जो काम है, वो सही से होने लगा, इसका मतलब, pituitory के extract में वो chemical है, जो हाइपोफाइसिस से निकल के cortex को control करता है, ठीक है, समझा है, यानि pituitory extract को अगर हमने उन patients में inject किया, जिनके अंदर हाइपोफाइसिस निकाली गई है, तो उनके अंदर adrenal cortex है, वो regulate होने लगता है, और वो properly काम करता है, ठीक है, तो जैसा कि मैंने बताया, अभी थोड़ी देर पहले चर्चा की, ये mainly दो hormone को effect करता है, mainly effect करता है किसको, mineralocorticoids को, और glucocorticoids को, अब देखे, mineralocorticoids किस से related है, mineral की metabolism से related है, और glucocorticoids किस से related है, carbohydrate mechanism को, यानि ये adrenal gland के उपर mineral और carbohydrate mechanism को control करने वाले hormones को regulate करने का ये काम करता है, कौन करता है, ACTH, कहां से secret होता है, anterior pituitary से secret होता है, getting my point, चलिए, अगला point पढ़ते है, इसका जो major target hormone है, अगर हम सबसे पहले बात करें, जो major जो इसका target hormone है, एक-एक करके बात करते हैं, सबसे पहले glucocorticoids में, glucocorticoids में ये दो hormone body में secret होते हैं, एक होता है cortisol, cortisol पहला, और दूसरा जो glucocorticoid है, उसको हम बोलते हैं, corticosterone, corticosterone, ये दोनों ही glucocorticoids, और इनको control करने का काम, इनके secretion को control करने का काम, ACTH करता है, ठीक है, अच्छे, क्या होगा, अगर ACTH, if, ACTH का secretion बढ़ जाए, तो क्या होगा, इससे क्या result हो सकता है, इससे क्या होगा, कि cortisol जो होगा, और cortisol जो है, इसका secretion भी body के इंदर बढ़ जाएगा, और एक disease हो जाएगी, जिसे हम बोलते है, Cushing disease, कौनसे disease हो जाएगी, Cushing disease, यह हम आगे पढ़ेंगे, जब हम adrenal gland के बारे में पढ़ेंगे, तो ACTH के hyper secretion से यहाँ पर cortisol और corticosteron के access हो जाती है, जिससे Cushing disease हो जाती है, अब आपको याद होना चाहिए, मैंने एक बात कही थी, कि इसकी similarity जो है, यह इसकी जो पहले 13 आमीनों से, यह MSH से relations शो करते हैं, इसलिए जब ACTH होर्मोन की access हो जाएगी, तो यह अपना जो melanocyte को affect करने वाला जो symptom है, या फिर मैं कहूंँ जो ability है, उसको use करेगा, और Cushing disease के अंदर ACTH की access की वज़े से hyperpigmentation हो जाएगा, because melanocyte को इसका disease है, यह इसका symptom है hyperpigmentation in Cushing disease. Cushing disease के अंदर होने वाला जो hyperpigmentation है, यह इस बात को indicate करता है, कि yes, it is very very related with melanocyte, it can affect, यानि melanin synthesis को यह किसी ने किसी से तरीके से effect कर सकता है, ठीक है, अच्छा, इसी के, इसी की, इसी की, इसी तरह से, अगर ACTH का, अगर hyposecretion हो जाए, तो क्या होगा, cortic sol के अंदर क्या है कि कमी आ जाएगी, और इससे जो disease होगी, या तो कमी आ जाए, या ACTH absence हो जाए, तो इससे जो कमी आएगी, वो आएगी Addison disease, Addison disease, तो या तो ACTH कम हो जाए, या फिर totally बन जाए, यानि अगर हम adrenal gland को हटा दें, adrenal gland को हटा दें, तो क्या होगा, corticol की absence की विर से Addison disease हो जाएगी, बिकोज इसकी discovery Addison ने की थे, और उन्हें हम father of endocrine analogy बोलता है, बिकोज, he removed adrenal gland and he found, just because of absence of cortisol, there is a symptom, there are some symptoms, which are collectively known as Addison symptoms, Addison disease, ठीक है, अब इसका regulation कैसा होता है, regulation बड़ा असान है, जैसा कि हमने का, anterior pituitary है, ठीक है, anterior pituitary की यह basophil cells है, यहाँ ACTH है, तो यह जो cells है, यह secret करेंगी ACTH, लेकिन इनको यह secret करने का formula है, या फिर secret करने का order है, वो कहाँ से मिलेगा, hypothalamus से, तो this is hypothalamus, और hypothalamus से release किया जाएगा, ACTHRH, ACTHRH, तो यह जो ACTHRH है, यह promote करेगा, in basophil cells को, to release ACTH, ठीक है, तो हम कह सकते हैं, एक simple feedback regulation है, तो blood के अंदर ACTH का जो level है, वो इसको feedback regulate करेगा, अगर ACTH का level अगर ज्यादा हो जाएगा, तो यह इसको negative feedback करेगा, और ACTHRH का level, hypothalamus क्या करेगा, कम कर देगा, जिससे ACTH का secretion कम हो जाएगा, it's very simple, ठीक है, it's very easy, तो mainly इस तरह से इसका regulation होता है, तो hopefully आपको यह video में, आपको ACTH के बारे में, जो short discussion था है, यह समझ में आगा, इसका ज़्यादार तेयर detail portion है, जो हम adrenal gland के अंदर पढ़ेंगे, तब तक यह थान्यवा.